मित्रों, जय माता दी। मित्रों, आज 16 सितंबर शनिवार का दिन है। ऐसे में कैसा रहने वाला है आज का दिन? आज के दिन कौन से क्षेत्रों में कार्य करने से आपको ज़्यादा सफलता, आपके मान सम्मान, इज्जत पद प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी हो सकती है, आपके घर वाले, परिवार वाले किस प्रकार से आपकी इज्जत कर सकते हैं। आज भगवान शनिदेव का दिन है। भगवान शनिदेव की कृपा किस प्रकार से आज आपको प्राप्त होगी। मित्रों, शनिवार का दिन आपके जीवन में कौन कौन सा बड़ा परिवर्तन, बड़ा बदलाव लाने वाला है। आज के दिन कौन से क्षेत्रों में यात्रा करने से आपको लाभ हो सकता है और कौन से कार्य को करते समय आपको सावधानी बरतने की जरूरत होगी। आज आपका लकी कलर, लकी नंबर कौन सा रहने वाला है और किस प्रकार से आपके जीवन में चल रही आर्थिक स्थितियों को आप बदल सकते हैं, आपको बताएंगे इन सभी के बारे में सारी जानकारी विस्तार से। वीडियो को आखिर तक देखिएगा। उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि रोजाना राशिफल आपको समय से मिल सके और आप आने वाले दिनों को बेहतर बना सकें। तो मित्रों, आपके लिए आज का दिन महत्वपूर्ण कार्य को पूरा करने में बीतने वाला है। महत्वपूर्ण कार्य जैसे कार्यक्षेत्र में उन्नति, लाभ की प्राप्ति होने वाली है। आपके पारिवारिक जीवन में सौहार्द की वृद्धि होगी, शांति का माहौल बना रहेगा। कार्यक्षेत्र में बड़ी खुशखबरी की प्राप्ति होने वाली है। आज कोई बड़ी जिम्मेदारी का निर्वाह करना पड़ सकता है। बड़ी जिम्मेदारी आपके कंधों पर आ सकती है, जिसकी वजह से आप अपने आप को गर्वान्वित महसूस करवाने में काफ़ी सफल रहोगे। आज आपको धन कमाने के, धन लाभ के नए मौके भी प्राप्त होंगे। आपके जीवन में आर्थिक स्थिति में काफ़ी बदलाव होगा। धन दौलत के मामलों में बढ़ोतरी होंगी। धन के क्षेत्र में आप कुछ नया प्रयास कर सकते हैं। नए कार्य को आप आसानी से कर सकोगे। आपकी आर्थिक स्थितियों में मजबूती आने वाली है। वैवाहिक जीवन में आपसी लगाव बढ़ने वाला है। विवाह करने योग्य जातकों को, अविवाहित लोगों को मित्रों इस समय विवाह के मौके भी प्राप्त होंगे। आपके कार्य क्षेत्र में उन्नति का मौका मिलेगा। व्यापार, व्यवसाय और बिजनेस भी आपको उन्नति की ओर अग्रसर करवाने वाला है, उन्नति की ओर ले जाने वाला है। मित्रों, आज के दिन आपको सभी पारिवारिक और व्यावसायिक परेशानियों से छुटकारा मिलेगा। राजनीति के क्षेत्र से जुड़े हुए लोगों को अपने सामाजिक कार्य में रुचि लेने का मौका मिलेगा। सामाजिक कार्यों में बढ़ चढ़कर हिस्सा लेना आपके लिए प्रगति का मुख्य कारण बन सकता है। माता पिता का आशीर्वाद लेने से आपके सारे कामों में आपको सफलता जरूर मिलेगी। आप अपने माता पिता के सभी सपनों को साकार कर सकोगे और जीवन में उन्नति के साथ तरक्की भी आप करने वाले हैं। आज किसी रिश्तेदारों को दिए हुए पैसे भी आपको प्राप्त होंगे। अगर आप पैसों को लेन देन कर रहे हैं तो पैसों के लेन देन में आपको सतर्क रहना होगा। उधार दिया हुआ पैसा भी आपको वापस मिलेगा और आपके जीवन में उन्नति की प्राप्ति होने वाली है। मित्रों, आज के दिन सोचे हुए ज़्यादातर कार्य आपके अवश्य सफल होंगे।
अवश्य ही पूरे होंगे। मीडिया के क्षेत्र से जुड़े लोगों के लिए आज लाभ की प्राप्ति होने वाली है। आज आपको इस समय बहुत बड़ा लाभ की प्राप्ति होगी। कार्य क्षेत्र में भी परिवर्तन का योग दिख रहा है। आपके मान सम्मान में वृद्धि होने वाला है। प्राइवेट जॉब करने वालों को आज प्रमोशन से जुड़ी कोई अच्छी खबर मिल सकती है। प्रमोशन से जुड़े लोगों को इस समय जो है नौकरी पेशे वाले लोगों को भी इस समय प्रमोशन हो सकता है, सैलरी में बढ़ोतरी हो सकती है या आप लोगों को कहीं टूर पर जाने का मौका भी प्राप्त होने वाला है। आज संतान पक्ष से आपको सुखद अनुभूति होगी। संतान की ओर से आपको सुखद अनुभव की प्राप्ति होगी। इंजीनियर के छात्रों को आगे बढ़ने के नए मौके मिलेंगे। इंजीनियर कर रहे, इंजीनियरिंग कर रहे लोगों को आज कुछ नया सीखने को मौका मिलेगा, जिससे आप काफ़ी प्रसन्न रहोगे। आज कोई महत्वपूर्ण प्रैक्टिकल को पूरा करने में आप व्यस्त रह सकते हैं। मित्रों, अगर आप पढ़ाई लिखाई करते हैं तो आप अपने पढ़ाई लिखाई पर ज़्यादा ध्यान दे सकोगे। आज जीवन साथी के साथ आपके रिश्तों में मधुरता बढ़ेगी। जीवन साथी के साथ आपके संबंध भी पहले से काफ़ी बेहतर होने वाले हैं। आज का दिन आपके लिए हर क्षेत्र से बहुत ही बढ़िया और काफ़ी कारगर साबित होने वाला है। प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे छात्रों को भी आज थोड़ी सी मेहनत और करने की ज़रूरत होगी। आप अगर मेहनत करोगे तो मेहनत के बल पर आप बड़ी ऊंचाई को हासिल कर पाने में अवश्य ही सफल रहोगे। प्रतियोगी परीक्षा में आपको सफलता मिलने के पूरे योग बने हुए हैं। ऑफिस में फ़ोन का उपयोग कम करें, अन्यथा आपकी छवि खराब हो सकती है। अगर आप बार-बार फ़ोन पर नज़र दिखाते हो, फ़ोन पर नज़र गड़ाते हो तो आपकी छवि खराब हो सकती है। इसलिए आपको फ़ोन को ऑफिस में काम करते समय अवॉइड करना ज़रूरी रहेगा। मित्रों, आप लोगों के लिए आज का दिन काफ़ी उन्नतिदायक रहने वाला है। मित्रों, आज आप किसी संबंध से अच्छे से अच्छे मुलाकात कर सकोगे। अगर आप नए बिजनेस की शुरुआत करना चाहते हैं तो पहले आप किसी अच्छे और अनुभवी व्यक्ति से सलाह अवश्य ले लें, क्योंकि अगर आप बिजनेस में इस समय पैसे इन्वेस्ट कर रहे हो तो सही दिशा में पैसे को इन्वेस्ट करना आपके लिए ज़रूरी रहेगा। इसलिए आप इन्वेस्ट करने से पहले जानकार व्यक्तियों से सलाह ले लें, नहीं तो आपके पैसा डूब सकता है या आप किसी ऐसे फिराक में हो सकते हैं जो आपके लिए मुसीबत का कारण बन सकता है। इसलिए आपको पहले अच्छे से सोच विचार करके ही पैसों को इन्वेस्ट करने की ज़रूरत रहेगी। बच्चों के साथ मनोरंजन करके आपका समय बीतेगा। बच्चे आपके लिए ज़्यादा से ज़्यादा लुभावने व्यक्त हो सकते हैं। सरकारी विभाग से जुड़े लोगों को पद बढ़ने वाला है। आप लोगों के जीवन में इस समय उन्नति की काफ़ी योग बन रहे हैं। उन्नति करने का मौका भी आपको प्राप्त होने वाला है। कार्यक्षेत्र को लेकर आप कोई बड़ा फैसला ले सकते हैं। आपके वेतन में बढ़ोतरी होने का योग आज बन रहा है। आज आपके मिले जुले कार्य आपको सफलता की ओर ले जाएंगे। विद्यार्थियों को अपनी मेहनत से बेहतर परिणाम हासिल होने वाले हैं। दाम्पत्य जीवन में भी आपका समय काफ़ी अच्छा माहौल बना रहेगा। धार्मिक कार्यों में आप बढ़ चढ़ कर हिस्सा लोगे। आपका ज़्यादा से ज़्यादा मन, ज़्यादा से ज़्यादा समय धार्मिक कार्यों में लगा रहेगा। दाम्पत्य जीवन में आपका खुशनुमा वातावरण बना रहने वाला है। मित्रों, साथ ही साथ आप किसी धार्मिक अनुसंधान में जाने का मौका भी प्राप्त कर सकते हैं, मौका भी प्राप्त कर सकोगे। आज के दिन आप ज़रूरत से ज़्यादा खर्चे बिल्कुल भी ना करें। आपको आपके खर्चों को कंट्रोल में रखने की ज़रूरत रहेगी। अगर आप ज़्यादा से ज़्यादा खर्चे करोगे तो यह आपकी आर्थिक स्थिति को कमज़ोर कर सकता है। इसलिए ज़्यादा खर्चे न करके आप अपने खर्चों को कंट्रोल में करने की अवश्य ही कोशिश करें। आपके लिए आज का दिन काफ़ी शुभ और काफ़ी उन्नतिदायक रहेगा। आपकी आर्थिक स्थितियां मजबूत रहेंगी। आप ज़रूरत से ज़्यादा खर्चों पर रोक लगा दें। विद्यार्थी अपने रुके हुए प्रोजेक्ट को पूरा कर सकेंगे। स्वास्थ्य के लिहाज से आप आज काफ़ी फिट रहने वाले हैं। आज आपका दिन काफ़ी लाभदायक और काफ़ी उन्नतिदायक रहेगा। आपको कार्य क्षेत्र में भी सफलता मिलेगी और रुकावट भरे सभी कार्य आपके अच्छे से संपन्न हो जाएंगे। मित्रों, आपका दिन बेहतर बने इसके लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखें। आपका दिन शुभ हो, मंगलकारी हो। जय मां विंध्यवासिनी।